Hello दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel education person में। अगर आप अभी इस चैनल पर नए आए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें एवं वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। अगर आपने हमारी पहली वीडियो को नहीं देखा है तो आप पहले वीडियोज़ को देख लें, मैं उन सभी वीडियोज़ का लिंक अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। तो चलो चलते हैं आज की वीडियो की तरफ। स्टार्ट करते हैं अपने पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन है आज का हमारा, सफाई करते वक्त ध्यान देने वाली बात क्या है? तो इसका राइट आंसर होगा कहीं भी गंदगी ना रहे, स्वयं की सुरक्षा बनी रहे और किसी का नुकसान ना हो। ये इन सभी बातों का ध्यान हमें सफाई करते वक्त देना चाहिए। अगला क्वेश्चन, निडल सिरंज क्या है? तो इसका राइट आंसर होगा निडल सिरंज एक नुकीला अपशिष्ट है। अगला क्वेश्चन, निडल सिरंज को किस डस्टबिन में डालते हैं? तो इसका राइट आंसर होगा निडल सिरंज को हम सफ़ेद डस्टबिन में डालते हैं। निडल सिरंज मतलब कि जो फिक्स्ड निडल सिरंज होती है उसको डालते हैं सफ़ेद डस्टबिन में, वरना जो निडल अलग होती है और सिरंज अलग होती है, इन दोनों नुकीला अपशिष्ट को हम अलग अलग डालते हैं। Next question, carbon dioxide, sulphur dioxide, carbon monoxide gas कैसी गैसें हैं? तो इनका राइट आंसर होगा ये सभी गैसें वायु प्रदूषक गैस हैं। अगला क्वेश्चन, सीएनजी का फुल फॉर्म क्या है? तो इसका राइट आंसर होगा सीएनजी का full form compressed natural gas होता है। अगला क्वेश्चन, शौचालय की सफाई ना होने पर क्या होगा? तो इसका राइट आंसर होगा शौचालय की सफाई ना होने पर वायु प्रदूषण होता है। अगला क्वेश्चन, केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड की स्थापना कब हुई थी? तो इसका राइट आंसर होगा इसकी स्थापना सितंबर 1974 में की गई थी। स्थापना या गठित दोनों एक ही बात है, तो इसके स्थापना 1974 में की गई थी। अगला क्वेश्चन, क्रैकिंग गैस के नाम से किसे जाना जाता है? तो इसका राइट आंसर होगा NO2 को क्रैकिंग गैस के नाम से जाना जाता है। अगला क्वेश्चन, कोयला जलने के उपरांत कौन सी गैस बनती है? तो इसका राइट आंसर होगा कोयला के जलने के बाद SO2 gas बनती है। अगला क्वेश्चन, मानवीय प्रदूषक के स्रोत क्या हैं? तो इसका राइट आंसर होगा घरेलू कार्यों में दहन, वाहनों में दहन एवं विद्युत ऊर्जा में दहन, ये सभी मानवीय प्रदूषक के स्रोत हैं। अगला क्वेश्चन, क्या कूड़े कचरे सड़क पर नालियों में सफाई न होने से भी वायु प्रदूषण हो सकता है? तो इसका राइट आंसर होगा हाँ, बिल्कुल हो सकता है। वो क्यों हो सकता है? इसलिए हो सकता है अगर हम कूड़े को काफ़ी दिनों तक सड़क पर या नालियों में इकट्ठा करके रखेंगे तो उसमें गलन पैदा होगा, गलन फलने से उसमें स्मेल आएगी और स्मेल से हमें वायु प्रदूषण होता है। अगला क्वेश्चन, जानवरों के मृत शव मतलब कि डेड बॉडी से वायु प्रदूषण होने की क्या संभावना है? तो इसका राइट आंसर होगा जानवरों के मृत शव से हमें 80 प्रतिशत तक वायु प्रदूषण होने की संभावना होती है। अगला क्वेश्चन, मानव जनित प्रदूषक का नाम बताओ। तो इसका राइट आंसर होगा नाइट्रोजन के ऑक्साइड, सल्फर के ऑक्साइड, क्लोरीन, सीसा और कैडमियम, ये सभी मानव जनित प्रदूषक हैं। अगला क्वेश्चन, दो प्रदूषक गैसों के नाम बताओ। तो इसका राइट आंसर होगा CO2 और सी CO, मतलब कि CO मतलब कि कार्बन मोनोऑक्साइड और CO2 होता है क्लोरोफ्लोरोकार्बन, ये दोनों गैसें प्रदूषक गैस होती हैं। अगला क्वेश्चन, गलती से हार्पिक शरीर के अंदर चला जाने से क्या होगा? तो इसका राइट आंसर होगा अगर हार्पिक मनुष्य के शरीर के अंदर चला जाए तो उसकी मौत हो सकती है। दोस्तों अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर दें एवं वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। अगर आपने हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन नहीं किया तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन भी कर सकते हैं, जिसमें आपको फ्री पीडीएफ प्रोवाइड की जाती है। मैं अपने टेलीग्राम ग्रुप का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। तो चलो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। फिनाइल शरीर के अंदर चला जाने से क्या होगा? तो इसका राइट आंसर होगा आंतरिक अंगों को क्षति पहुंचेगी, किडनी खराब हो सकती है, ब्रेन डैमेज हो सकता है। अगला क्वेश्चन, ग्लास क्लीनर शरीर के अंदर जाने से क्या होगा? तो इसका राइट आंसर होगा ग्लास क्लीनर मनुष्य के शरीर के अंदर जाने से मनुष्य की मौत हो सकती है। अगला क्वेश्चन, हैंड सैनिटाइजर कितने प्रकार के होते हैं? तो इसका राइट आंसर होगा हैंड सैनिटाइजर दो प्रकार के होते हैं, एक तो होता है अल्कोहल सहित और एक होता है अल्कोहल फ्री। अगला क्वेश्चन, सामान्यतः हैंड सैनिटाइजर में अल्कोहल का प्रतिशत कितना होता है? तो इसका राइट आंसर होगा हैंड सैनिटाइजर में 60 से 90 प्रतिशत तक अल्कोहल की मात्रा पाई जाती है। अगला क्वेश्चन, यदि हार्पिक के साथ ब्लीचिंग पाउडर को मिलाया जाए तो क्या होगा? तो इसका राइट आंसर होगा क्लोरीन गैस उत्पन्न होगी। अगर हम ब्लीचिंग पाउडर के साथ हार्पिक को मिला दें तो उसमें से क्लोरीन गैस उत्पन्न होती है। अगला क्वेश्चन, क्लोरीन गैस मानव के लिए होती है, तो इसका राइट आंसर होगा क्लोरीन गैस मानव के लिए बहुत ही हानिकारक होती है, तो इसका आंसर आंसर होगा बहुत हानिकारक। अगला क्वेश्चन, क्या सफाई के दौरान हार्पिक और अन्य केमिकल को एक साथ मिलाना चाहिए? ये लाना की जगह मिलाना कर देना है दोस्तों, यहाँ पर आपको मिलाना कर देना है, मिलाना। तो इसका राइट आंसर होगा कभी नहीं मिलाना चाहिए। सफाई कर्मचारी को हार्पिक के साथ किसी भी केमिकल को नहीं मिलाना चाहिए। अगला क्वेश्चन, क्लोरीन गैस से मानव शरीर पर क्या फ़र्क पड़ता है? तो इसका राइट आंसर होगा लंग्स खराब हो सकती है, रोगी सांस नहीं ले पाता है और रोगी की मौत हो सकती है। क्लोरीन गैस मानव के शरीर पर ये फ़र्क डालती है। अगला क्वेश्चन, डब्ल्यू एच ओ के अनुसार जल प्रदूषण की परिभाषा क्या है? तो इसका राइट आंसर होगा भौतिक और रासायनिक रूप से अनियमितता। ये सब डब्ल्यू एच ओ के अनुसार जल प्रदूषण की परिभाषा है। अगला क्वेश्चन, जल प्रदूषण पदार्थ हैं, तो इसका राइट आंसर होगा सीसा, पारा और कैडमियम, ये तीनों जल प्रदूषण पदार्थ होते हैं। तो दोस्तों आज की वीडियो बस यहीं तक, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जब तक आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन करना ना भूलें। Thank you.
दोस्तों वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें एवं वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। Thank you.